हाई दोस्तों मैं सुधाकर चोरशी है मेरा चैनल है सक्सेजिए मंत्रा फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और सेयर करें लिटेस्ट वीडियो पाने के लिए विल आइकोन को प्रेस करें आज मैं आप लोगों को इंटिगेशन वाई सब्टिट्यूशन में तरश्र इसके जगह पर पूरे के जगह पर जो यहां है उसके जगह पर डिटी लिख देंगे और इसके जगह पर टी लिख देंगे तो चलिए सबसे पहले उसको टी मानते जिसका इंटिगेशन दिया हो जैसे लॉग एक्स का डिफ्रेंसेशन वन बाई ए एक्स थिसके लोग एक्स को को हम लोग क्या करेंगे t मानेंगे इसमें log x को हम लोग t मानेंगे log x का differentiation होता है 1 by x dx is equal to dt अब इतने के जावाई पर हम लोग क्या लिख सकते हैं dt और इसको पूरा लिख देंगे integration से कि square log x से जाब पर t into dt ओके अब से कि square x का integration होता है 10 x वैसे से कि square t की का integration हो जाएगा 10 t और प्लस c और 10 10 तो ऐसे ही लिखाए t की वैलिव अम लोग क्या मना है log x 3 हो जाएगा 10 log x प्लस c यह इसका answer हो जाएगा second question third question करते है third question है integration e की पावर 10 inverse x upon 1 plus x square into d इसमें किसको t मानेंगे इसमें 10 inverse x को t मानेंगे क्योंकि 10 inverse x का differentiation होता है one upon one plus x square इसलिए इसको 10 inverse को t मानेंगे तो यह पूरा constant लपेटे में आ जाएक इसलिए 10 inverse x को kya करते हैं t मानते है 10 inverse x को t मानेंगे तो 10 inverse x का differentiation होता है 1 upon 1 plus x square dx is equal to dt यह द कि पूरा constant यह लपेटे में आगया इतने के जाब हम लोग d t लिख सकते हैं इकी पावर इसको लिख सकते हैं integration e kya i support t 10 inverse x mo am i n e n integration disappointment t माना इं तरिएंड के जापवर क्या mark क्या सकते है d t और e kya i Colombia x mitigation होता है e की पावर x अब दिख सो वैसे e की पावर t का integration हो जगा, e kya t प्लस c ौर t की जो value है वो रग देते है e की पावर टी की वेल्यू क्या माने है 10 inverse x तो यह हो जाए e की पावर 10 inverse x plus c यह हो गया मेरा फोर्त कोस्टन है integration sin inverse root x upon root x into dx इसको इसमें सबसे पहले किसको टी मानेंगे इसमें root x को हम लोग टी मानेंगे root x का differentiation हो तो 1 upon 2 root x इसलिए root x को इसमें हम t मानेंगे और इसका differentiation करेंगे root x का differentiation होता है 1 upon root x into dxa dt इसलिए इस बीखिए इतना जगह पर हम लोगों क्या लिखना पड़ेगा यह हो जाएगा इसके 1 upon root x dxa do dt हो जो यह यहाएगा इसके जहाए इसके जुदीदी उपर लिख देंगे यह हो integration sign inverse root x को हम लोगों ने T माल लिया है इसके जगा पर टू जो यह constant बाहर आ जाएगा और यहां हो जागा dT sign inverse x का जैसे differentiation होता है sign inverse x का differentiation होता है हम लोग का sign inverse x का differentiation होता है one upon under root one plus x इस होर हुए सी sign inverse t का differentiation session भी कर देंगे two bracket में one upon one plus under root one upon one plus t square और t की value रख देंगे तो यह क्या होजाएगा two upon और plus c constant जोड़ देंगे तो यह होजाएगा two upon under root one plus t की value क्या है and root x का whole square plus c यह हो जाएगा हमारा fourth question fifth question देखते हैं integration three x square upon one plus one plus x c power six into dx तो चलिए इसको solve करते हैं integration three x square upon इसको लिखेंगे one upon x c power six हो हम लिख सकते हैं x c power three का square into dx और इसमें x की power cube को हम लोग टी माल लेते हैं x c power cube को टी जब इसका differentiation करेंगे तो इतना हो जाए three x square dx is equal to dt हम लोग को जरूरत पूरे कि यह three x square dx के इसके जगा पर क्या लिख सकते हैं dt इतने के जगा पर हम लोग क्या लिख सकते हैं dt तो यह हो जगा integration इसके जगापर अपान one plus x cube को हम लोग क्या महलना तो यह हो जगा टी सक्वार यह फार्मूला थे one upon one plus x square 10 inverse x का इसलिए फार्मूला जगा 10 inverse t plus c और t की वेल्यों मिलोग लोग में लिख लागना x cube त्या हो जगा 10 inverse x cube plus c यह हो जगा मेरा answer फिप्स कोस्टन का छाटा कोस्टन करते हैं x square plus 5x plus 9 इसको t मान लेंगे और इसका डिफ्रेंसेशन x square का डिफ्रेंसेशन होता है 2x 5x का डिफ्रेंसेशन होता है 5 और इसका constant करते हैं डिफ्रेंसेशन 0 हो जाएगा इसलिए इसका dx is equal to dt यह पूरा उपर वाला हम लोग को मिल देंगे 2x plus i उसके जब हम लोग को क्या लिख देंगे t ऊपर हो जाएगा हम लोग का t और नीचे हो जाएगा यह t हो जाएगा नीचे हो जाएगा t यह हो जाएगा 1 upon t होता है log t plus c और यह हो जाएगा log t की value क्या है हम लोग को माना है x square plus 5x plus 9 plus c यह मेरा answer हो जाएगा Thank you